पांव में चोट को Tejashwi ने कैसे बना दिया चुनावी मुद्दा? mamta banerjee की राह पर चलते नजर आए Lalu के लाल। बिहार में पूर्व उप मुख्यमंत्री और राजद नेता Tejashwi Yadav शुक्रवार को एक चुनावी कार्यक्रम के दौरान दर्द से बेचैन दिखे। अररिया के मंच पर कार्यक्रम के दौरान Tejashwi को चोट लग गई और उन्हें चलने में भी तकलीफ हो रही थी। वे लंगड़ा कर चलते नजर आ रहे थे, जिसके बाद Tejashwi को मंच से कार्यकर्ताओं ने सहारा देकर नीचे उतारा। वहीं Tejashwi Yadav ने बताया कि उनकी कमर में दर्द है जो बढ़ गया है। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि उनका यह दर्द बिहार के उन करोड़ों बेरोजगार युवाओं की तकलीफ के आगे कुछ भी नहीं है। चुनाव का मौसम है तो नेताओं का दर्द कब जनता का दर्द बन जाता है, ये समझ नहीं आता। खैर, खबर में आगे बढ़ते हैं। Tejashwi Yadav ने अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट किया है और लिखा है कि महीनों से अलट पलट वाली अथक सामाजिक राजनीतिक यात्रा हो रही है। आराम के अभाव और निरंतर यात्रा के कारण 2 हफ्ते से कमर में हल्का दर्द था। 2 दिन से अचानक वो दर्द बढ़ गया है। आपको याद होगा, इससे पहले mamta banerjee भी 2021 के पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के दौरान पैर में चोट के बीच चुनावी रैलियों में नजर आ रही थी, जिसको लेकर खूब बयानबाजियां हुई थी। इधर अपनी चोट पर Tejashwi Yadav ने कहा है कि उनका ये दर्द बिहार के करोड़ों बेरोजगार युवाओं की तकलीफ के आगे कुछ भी नहीं है, जो नौकरी रोजगार की आस में बैठे हैं, जिनके सपनों को विगत 10 वर्षों के धर्म की आड़ में कुचला गया है। Tejashwi Yadav कह रहे हैं कि मैं अपने दर्द को भूल जाता हूं जब देखता हूं कैसे गरीब माताओं बहनों को महंगाई के कारण रसोई चलाने में भारी पीड़ा का अनुभव होता है। किसान भाइयों को सिंचाई के साधन व फसल का उचित दाम नहीं मिलने तथा संसाधनों के अभाव एवं रोजी रोटी के लिए लाखों साथियों का पलायन का कष्ट देखना पड़ता है तो उन्हें दर्द होता है। Tejashwi Yadav ने आगे लिखा कि छात्र को पीड़ा है क्योंकि उन्हें अच्छी पढ़ाई नहीं मिल पा रही है। बिहार के मेरे बुजुर्गों की पीड़ा है कि उन्हें अच्छी दवाई नहीं मिल पा रही है। थाना और ब्लॉक के भ्रष्टाचार से आमजन परेशान है। हर वर्ग को पीड़ा है क्योंकि उनके अंदर अधिकार, उनका न्याय उन्हें नहीं मिल पा रहा है। मैं इन सबों की तकलीफ में अपने आप को साझीदार मानता हूं। ये कहना है बिहार में Tejashwi Yadav का, जो आने वाले लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के सामने हुंकार भर रहे हैं। उन्होंने लिखा है कि बिहार में एनडीए सरकार से जनता त्रस्त है। ऐसे में यदि मैंने अपनी पीड़ा की चिंता की और ये कदम रुक गए तो फिर लोगों की उम्मीदें भी बुझ जाएंगी। महंगाई, तानाशाही, अत्याचार और अन्याय की आग में बिहार झुलसता रहेगा। इसलिए मैंने तय किया है कि भले ही बाधा कितनी हो, भले ही दर्द कितना हो, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है और थकना नहीं है। लक्ष्य की प्राप्ति तक चलते जाना है, बढ़ते जाना है, जीतते जाना है और जिताते जाना है। लक्ष्य प्राप्त किए बिना रुकना मेरे खून में नहीं है। ये शब्द Tejashwi Yadav के हैं और इन शब्दों की धार से आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले चुनावों के लिहाज से Tejashwi Yadav अपने दर्द को बिहार के दर्द के साथ किस सलीके से जोड़ रहे हैं। वहीं Tejashwi के इस ट्वीट पर सत्ताधारी दल की तरफ से भी प्रतिक्रिया आनी ही थी। जदयू के प्रवक्ता निखिल मंडल ने Tejashwi Yadav के इस ट्वीट पर जवाबी हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि Tejashwi Yadav mamta banerjee की राह पर चलते दिख रहे हैं। एक समय mamta banerjee ने भी अपने पैर में चोट को चुनावी मुद्दा बनाया था। अब Tejashwi भी उन्हीं की तरह नकल कर रहे हैं, लेकिन उन्हें बिहार के बेरोजगार युवाओं को भी ये बताना चाहिए कि अब तक वो नौकरी के नाम पर ऐसे ही बेरोजगारों से कितनी और जमीन ठग चुके हैं। जदयू नेता ने mamta banerjee की चोट का जिक्र करते हुए Tejashwi Yadav पर जमकर निशाना साधा है। बता दें कि 2021 के बंगाल विधानसभा चुनाव के दौरान पैर में चोट के साथ mamta banerjee चुनाव प्रचार करती नजर आ रही थी। इस दौरान mamta banerjee ने और टीएमसी ने सहानुभूति बटोरने की कोशिश भी की थी। बीजेपी ने तब इसको लेकर mamta banerjee पर जमकर निशाना साधा था। वहीं Tejashwi की चोट पर भी अब जदयू का कहना है कि ममता की तरह Tejashwi भी सहानुभूति बटोरना चाहते हैं। यह अलग बात है कि Tejashwi Yadav mamta banerjee को अपनी बुआ बताते हैं, लेकिन ये बात भी उतनी ही सच है कि बिहार में बेरोजगारों की, युवाओं की, आम जनमानस की टीस है। वो टीस जो कि इस चुनाव के सहारे कहीं ना कहीं वोट की चोट में तब्दील हो सकती है। Tejashwi Yadav बतौर विपक्ष के सबसे बड़े नेता के तौर पर यह मौका नहीं गंवाना चाहते हैं कि जब चुनाव के दौरान उनके पैर में चोट लग जाए, कमर में चोट लग जाए, तो इस चोट को आम जनमानस की चोट से जोड़ दिया जाए। आप Vistaar News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ भारत सूरज।